लालच दिया जा रहा हो लेकिन हम सब लोग मिल करके इस देश के सन्विधान और लोगतंत्र भाईचारा और जो इस देश की खूपसूरिटी डाइवर्चिटी है उसको बचाने के लिए एक जुठ हुए हैं हमारी लड़ाई वेक्तिगत मोदी जी से अमिच्छा जी से हम लोग तो हम बेशा से उन विचार भारा के लोगों से लड़ाई लड़ने का काम किये हैं जो तिरंगाना फेराए हो अपने दफ्तर पे और आज कहते हैं वो देश के सबसे बड़े देश भक्त हैं पनोर्म कुरूप जो सोचता है वो करता है ओदब ठाकरे साहब जी प्रियंका गांदी जी फारुक अब्दुल्ला जी माने अम्बेदकर साहब जी माहागरबंधन के इंडिया अलाइंस के सभी नेतागन सभी कारिकर्तागन सभी पददिकारी गन मुंबई और महराज से आएवे सभी हमारे बुज़र्ग अभिवावकों का पैर चूकर के प्रणाम करते हैं माताएं बहनों को नवश्कार करते हैं और अपने नौजवान युवा साथियों को यही से गले लगा करके लेका काम करते हैं देखिए आज मुंबई में अंतिम दिन फारज़ुरू यात्रा कर रहा है और सबसे पहले हम राहुल गांदी जी को दिल से धन्यवाद देते हैं कि पूरे देश में नोने यात्रा किया चाहे कश्मीर से कन्या कुमारी हो या पश्मी राज्यों से लेकर के हमारे नौर्टी स्टेट से लेकर के हर जगर रहुल जी ने यात्रा की है और एक पैगांब एक शंदेश देने का काम किया है जो की आज के दोर में बहुत ही जरूरी है प्रसांगिक है आज एक तरफ जहां नफरत फैलाया जा रहा है जहां टकरार की बात की जा रही है जहां प्रॉपगेंडा किया जा रहा है जहां देश के संवधानिक संस्थानों को हाईजैक किया जा रहा है अस्ताई सरकारों को, चुनुई वी सरकारों को, लोक तंत्र में मद्दान जो आप लोगोंने किया वैसी सरकारों को खरीदा जा रहा है EDCBI के जरिये डढा करके तोड़ा जा रहा है, गिराया जा रहा है जहां सच नहीं केवल जूट का प्रपगेंडा चलाया जा रहा है सन्विधान लोकतंत्र पे खत्रा है वहां आदर ने राहूल गांदी जी ने सभी लोगों को जोडने के लिए देश के लोकतंत्र को बचाने के लिए देश के सन्विधान को बचाने के लिए अमण, चैन, भाईचारा कायम करने के लिए नफुरत को हराने के लिए इन्होंने जो भारत जोरो यात्रा किया है इसके लिए हम दिल से धन्यवाद इनको देना चाहते हैं कॉंग्रेस पार्टी को देना चाहते है और यहां बैठे हुए सभी महागडबंदर और इंडिया अलाइंस के जो भी हमारे नेता हैं उनको भी हम धन्यवाद देते हैं कि इस दोर में जहां पूरी ताकते लगाई गई हो डराया जा रहा हो लोगों को लालच दिया जा रहा हो लेकिन हम सब लोग मिल करके इस देश के सन्विधान और लोगतंत्र भाईचारा और जो इस देश की खूपसूरिती डाइवर्चिती है उसको बचाने के लिए एक जुठूए हैं कोई मोदी जी को हराने के लिए नहीं उस सोच को हराने के लिए जो देश को बाटना चाहती है उसके लिए हम लोग एक हुए हमारी लड़ाई वेक्तिगत मोदी जी से हमिच्छा जी से नहीं है हम लोग तो हमेशा से उन विचा धारा के लोगों से लड़ाई लड़ने का काम किये हैं जिनोंने हमेशा से जिनका अज़ादी में कोई योगदान न रहा हो जो तिरंगाना फेराए हो अपने दफ्तर पे और आज कहते हैं वो देश के सबसे बड़े देश भगते हैं अरे मेरा मानना है कि देश में सबसे बड़ा अगर अपना दुश्मन है तो बेरोजगारी है महेंगाई है आज गरीबी है वो सबसे बड़ा दुश्मन है आज मुद्दे की बात नहीं होती मोदी जी समुंदर के अंदर चले जाएंगे कार्पिट भिछा करके बैठ रहेंगे उसकी चर्चा होती है लेकिन किसान भाईयों का आई दुगुना का वादा किया था जब हम लोग सवाल पूशते हैं राहुल जी सवाल पूशते हैं क्या हुआ दो करोर रोजगार का क्या हुआ पंदरा पंदरा लाग का तब ये गोदी मीडिया और भाजपा के कुछ लोग एनरजी ड्रिंग पी करके हम लोगों को गाली देने का काम करते हैं और पट्टा की जो रैली हुई दस लाग से भी जादा लोग आए पट्टा में जन विश्वास रैली हम लोगों ने किया और आज का जो जन सहलाब दे करके फिर से मीडिया के लोग और भाजपा के लोग एनरजी ड्रिंग पीना पड़ेगा अरे डरने वाले लोग नहीं है यहां हम लोग लरने वाले हैं अपने लिए नहीं आपके लिए लरने आए हैं आपके लड़ाई लरनी है जाधा घूम्डे से मना किया गया है लेकिन लालु जी अभी भी तैयार है मोदी जी का दवाई करने के लिए उनको कितना भी सताया जाए डराया जाए उनका बाल पग्या इन से लड़ते लड़ते लेकिन वो डरे नहीं जुके नहीं आज माराष्ट में खास और बंबई में राहुल जी ने निमंतरन दिया और हम लोग यहां आए है और यहां बिहार की लोग भी काफी बड़ी तादाद में बसते हैं हम रवा लोग इनके भी कहतनी बाच के रही आई भाजपा के लोग से इन लोग गोबर को भी हलुआ दे करके परोज देता है इतना जूट बोलते हैं हम तो पहले भी कई बार के हैं मोदी जी प्रधानमत्री है ठीक है लेकिन साथी साथ वो जूट बोलने के फैक्टरी भी है बोदी जी जूट बोलने के manufacturer भी है wholesaler भी है और distributor भी है ये उनका काम है हम लोग सचे लोग हैं और सचे लोगों को कितना भी डराओगे दरते नहीं साच को आज क्या उसलिए हम लोग लड़े हिए इनके गीदर भबकी से हम लोग डरने वाले हैं लड़ोगे की नहीं लड़ोगे साथ दीजे गराश सबका हम तो कहना चाहते राउल गांदी जी जो यात्रा की हैं ये भो सकता है पहला चरण हो लेकिन यात्रा तो हमेशा हम लोगों को करना पड़ेगा चाहे सत्ता में आए या ना है हमको जनता के बीच उनके सुक का दुखधर का भागिदार बनना पड़ेगा हमेशा जनता के बीच रहना होगा क्योंकि इन लोगों ने इतना नफरत फैलाया है आपस पे इतना भेद भाव करा दिया है कि आज सोचना पड़ेगा कि इस भेद भाव नफरत को मिटाने में कितने साल लगेंगे इसके लिए हमको हमेशा सब लोगों के बीच जनता के बीच रहना होगा और जो प्यार का और जो आप कहते हैं जो दुकान खोला है मुहबत की दुकान इसको बंद मत कीजेगा कभी हमेशा आगे जन्दा भुलंग करने का काम कीजेगा आज यहाँ शरत पवाज जी भी है उद्दव जी भी है आपको पता है ओपरेशन लोटेस हो रहा था यहाँ विधायकों को खरीदा जा रहा था डराया जा रहा था यह एक बात बता देते हैं आज महराष्टा सरकार में जितने लोग बैठे हैं कोई लीडर भाज़पा से देलिंग कर लेंगे सिफ सेना उद्दव जी के नाम पे वोट लेंगे भाजपा से देलिंग कर लेंगे यह लोग केवल देलिंग करते हैं इसलिए वहाँ कोई भी लीडर नहीं सब डीलर बैठा हुआ है और जो डरे डरे लोग गए गए अच्छा हुआ चले गए उससे कोई फर्क पढ़ने वाला नहीं है हमको कितरा भी मिटाने का कोशिश करोगे फिर से हम कारवा बनाने का होसला रखते हैं उसलिए हम सब लोग यही आए कि जन्ता आप सब लोग हमारे मालिक हैं और आप लोगों का शिर्वाद मिलता रहना चाहिए अरे महराश्या में तो कम से कम विधायकों को ले गए बिहार में तो हमारे चाचा को ही हाईजाक कर लिया बड़ा सुनते हैं मोदी जी बार बार कहते हैं बार बार कहते हैं कि मोदी जी की गैरेंटी जो है सबसे मजबूत वाली गैरेंटी है हम मोदी जी को चैलेंज करते हैं मोदी जी सबसे पहले बाद में जो गैरेंटी देना देना लेकिन अगर मेरा चाचा का गैरंटी देकर दिखा दो पहले कि वो फिर से पल्टे ही कि ने पल्टे ही है तो हम लोग चलो बियार में चाचा जी गए तो गए हमारी शुब कामना है बड़े है अभी वावक है लेकिन आहां वहां जो अवाम का ताकत मिल रहा है रावल जी आये थे सब लोग आये थे जो प्यार मिल रहा है वो हम इतना आप लोगों को कह सकते हैं कि बिहार में भाजपा जो भी सोचती हो सर्वे वाले कुछ भी दिखाते हों गोदी मीडिया के लोग लेकिन बिहार में इस बाजपाने वाला रिजर्ट हम ला करके देने का काम करेंगे और आप लोगों को भी कहेंगे कि एक जुठ हो जाएए एक जुठ हो करके लड़ाई लड़िए मोधी जी क्या बोलते हैं दो करोर मधी को चालेंज करके बोलते हैं 17 महिने कीवल ड़िप टीजीम हम बिहार के रहे हैं हम पाँच लाग लोगों को सरकारी नौकरी दियत मोधी घृ अपने दस साल में भी पांच लाग कितना नौकरी दिया यह बता नहींच करकते चैनल देते हैं कितारा सरकारी नौकरी दिया सबसे ज़्यादा बहाली रेलवेक आता था सब चीज प्राइविटाइज कर दिया गया खतम कर दिया गया आर्मी में आता था उसको जो है क्या किया आप सब लोग जानते हैं प्राक्ट पे सारा चीज कर दिया गया तो इसलिए आप सब लोगों का प्यार मिलता रहे जादा सबें हम नहीं लेंगे सभी गनवान वेक्तियों को हमारे अभिवाबक नेताओं को आप लोगों को संदेश देना है वो अपनी बात को आप लोगों के समख्च रखेंगे लेकिन आप सब लोग एक नारा लगाईएगा हम बोलेंगे भातपा भगाओ आप सब बोलना देश पचाओ भातपा भगाओ भातपा भगाओ पहुत बहुत धन्यवाद जै इन जै महराश्या धन्यवाद एजस्वी जी आप अगली कड़ी में बंचीत बहुजन पार्टी के नेता प्रकाश अमबेट कर जी वो आपका भान इदर शंकरें पनूर्मक्रो जो सोचता है वो करता है अगर वीडियो पसंद आई अरुआ बिहार के राजनी और बिहारियत से सरोकार रखे नी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ले ओजे गो घंटी बाग उकरा बटन दबा देला से कुल सठीक और मारक ख़बर रुआ मुफ्त में मिल जाए अगर रुआ पत्रकाश ता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहता ने तो जॉइन बटन दबा दे पेटियम नमबर नोटकली 93868167 00 धन्यवाद